दोस्तों, आपने Bollywood के Singham की blockbuster film Diljale तो देखी होगी, जिसमें मुख्य किरदार निभाते हुए Ajay Devgan नजर आए थे। इस फिल्म की कहानी Ajay Devgan के प्यार भरी जिंदगी पर आधारित थी, जिसको हासिल करने के चक्कर में इनके पापा की मृत्यु हो जाती है और इसी बात का बदला लेने के लिए Ajay Devgan एक आतंकवादी बन जाते हैं। इस फिल्म की कहानी तो थी लाजवाब, पर इसको और चटपटा बनाया इस फिल्म के कलाकारों ने, जिन्होंने अपने दमदार एक्टिंग से फिल्म की कहानी में चार चांद लगा दिए। लेकिन आज की इस वीडियो में हम फिल्म के बारे में नहीं, बल्कि फिल्म में काम कर चुके कुछ चुनिंदा कलाकारों के real life partner से रूबरू करवाने वाले हैं, जिनमें आप Ajay Devgan की पत्नी Kajol के बारे में तो जानते ही हैं, पर बाकी कलाकारों का क्या, उनके बारे में तो नहीं जानते ना? कोई बात नहीं, हम हैं ना आपको बताने के लिए। चलिए शुरू। नंबर पांच, Parmeet Sethi। फिल्म में Captain Ravi का किरदार अभिनेता Parmeet Sethi निभाते हुए नजर आए, जिन्होंने इस फिल्म में राधिका के मंगेतर का किरदार निभाया, जिनको हासिल करने के लिए ये Shyam से बगावत कर लेते हैं। इस फिल्म में इन्होंने अपने किरदार को बड़े खूबसूरती से पर्दे पर उतारा और लोकप्रिय हो गए। अगर बात करें इस हैंडसम अभिनेता की पत्नी की, तो इनकी पत्नी का नाम अर्चना पूरन सिंह है, जिनसे इन्होंने उन्नीस सौ बानवे में शादी की। आज इनके दो बच्चे हैं, आर्यमन सेठी और आयुष्मान सेठी। आपकी जानकारी के लिए बता दें, इनकी पत्नी प्रोफेशन से अभिनेत्री हैं, जिन्होंने राजा हिंदुस्तानी, मेला, बोल बच्चन और मोहब्बतें जैसी मूवीज में काम किया है। नंबर चार, अमरीश पुरी। फिल्म में सहायक अभिनेता के तौर पर अमरीश पुरी भी नजर आए थे, जिन्होंने इस फिल्म में एक खलनायक की भूमिका निभाई। इस किरदार को इन्होंने बड़े अच्छे से निभाया और दर्शकों से खूब वाहवाही भी लूटी। लेकिन अगर बात करें इनकी पत्नी की, तो इनकी पत्नी का नाम उर्मिला दिवेकर है, जिनसे इन्होंने उन्नीस सौ सत्तावन में शादी की। शादी से इन्हें दो बच्चे हैं, नम्रता पुरी और राजीव पुरी। इनकी पत्नी हाउसवाइफ है, जो अपने पति की मृत्यु के बाद अपने घर की जिम्मेदारी बखूबी संभालती है। नंबर तीन, शक्ति कपूर। फिल्म में राजा साहब का किरदार अभिनेता शक्ति कपूर ने निभाया, जो कि खलनायक का किरदार था, जो अपनी बेटी राधिका के प्यार Shyam को उनसे अलग करने के लिए काफी प्रयास करते हैं। इस फिल्म में इनका किरदार काफी नेगेटिव था, जिसे इन्होंने बड़े खूबसूरती से निभाया और पॉपुलर हो गए। अगर बात करें इनकी पत्नी की, तो इनकी पत्नी का नाम शिवांगी कोल्हापुरी है, जिनसे इन्होंने उन्नीस सौ बयासी में शादी की। आज भी दोनों साथ हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें, इनकी पत्नी भी अभिनेत्री हैं, जिन्होंने किस्मत, साजन बिना सुहागन और विधाता जैसी फिल्मों में काम किया है। नंबर दो, मधु। फिल्म में मुख्य अभिनेत्री शबनम का किरदार अभिनेत्री मधु ने निभाया, जो Shyam से मोहब्बत करती है, पर Shyam राधिका से प्यार करते हैं, जिसके चलते काफी टूट सी जाती हैं। इस फिल्म में दर्शकों ने इनके किरदार को बड़ा पसंद किया, जिसके चलते दर्शकों की पसंद बन गई। अगर बात करें इस खूबसूरत अभिनेत्री के पति की, तो इनके पति का नाम आनंद शाह है, जिनसे इन्होंने उन्नीस सौ निन्यानवे में लव मैरिज की थी। आज इनकी दो प्यारी प्यारी बेटियां हैं, जिनका नाम किया और अम्या है। आज भी इन दोनों के बीच काफी अच्छी अंडरस्टैंडिंग है, जिसके चलते आज भी इनका प्यार भरा रिश्ता कायम है। आपकी जानकारी के लिए बता दें, इनके पति प्रोफेशन से एक सक्सेसफुल बिजनेसमैन है, जिनका नाम करोड़पतियों की लिस्ट में आता है। नंबर एक, Sonali Bendre।
फिल्म में मेन लीड एक्ट्रेस राधिका का किरदार अभिनेत्री Sonali Bendre ने निभाया, जो कि फिल्म में Shyam की प्रेमिका का किरदार था। इसे इन्होंने अच्छे से निभाया और पॉपुलर हो गई। अगर बात करें इनके पति की तो इनके पति का नाम गोल्डी बहल है, जिनसे इन्होंने 12 नवंबर 2002 को शादी की। शादी के तीन साल बाद इनके बेटे रणबीर का जन्म हुआ। आपकी जानकारी के लिए बता दें, इनके हस्बैंड जो है ना, वो एक फिल्म प्रोड्यूसर है, जिन्होंने द्रोणा, आई मी और मैं और बस इतना सा ख्वाब है जैसी फिल्मों को प्रोड्यूस किया है। तो दोस्तों, आपको इन कलाकारों में से फिल्म में सबसे अच्छा अभिनय किसका लगा, आप हमें कमेंट बॉक्स में उनका नाम लिखकर बता दो। और Bollywood से जुड़ी और भी मसालेदार खबरों को जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।